नवस्कार मैं भी जयादू आप देख रहा हैं सर्विलांस खबर आसनाई में हुई इवक्की हत्या मामला अंबेट का नगर के सम्मन पुर्थाना छेतर के मेवडिया गाउं से समंधित है बताया जाता है कि अमित नामकीवर अपनी भुफेरी वहन के नंद से प्रेम करता था कल साम अमित उससे मिलने उसके गाउं गया हुआ था वहां के लोगों ने आपती जनकी स्थित में अमित को देखकर धारदार हतियार से उसकी निर्मों मत्या कर दी मौके पर पहुची पुलिस ने खून से लस्पत अमित को इलाज के ले जिला अस्पताल पहुचाया जहां डाक्टरों ने उसे मिर्ट गोसित कर दिया वारदात में सामिल अभिकतों को पुलिस द्वारा ग्रेफतार कर लिया गया आगे की विधिक कार्जवाई पुलिस द्वारा की जा रही है पुलिस अधीचक अंबेटकर नगर डाक्टर कौस्तूब ने बताया कि इस गंभीर परखने को लेकर पुलिस जीरो टॉलरेंस पर आगे की विधिक कार्जवाई कर रही है देखे अंबेटकर नगर से सर्विलांस खबर संबाद दाता लाल जी चतुर्वेदी की यह रिपोर्ट जनपद अंबेटकर नगर थाना संबन पूर अंतरगत ग्राम मेवरिया से पुलिस को शाम के लगबग साड़े साथ बजे सूचना प्राप्त हुई यह वहाँ पर आमित नामक युवक उम्र लगबग 29 वर्ष पुद्र स्वर्गेया राम मूरत धाना जलालपूर के रहना वाला यह गाहल अवस्था में पड़े हैं इस सूचना पर पुलिस द्वारत अत्काल अमित को अस्पताल पहुचाया गया जहां पर इलाज के दोरान उसकी मृत्यू हुई है अमित के परिजनों से तेरीर प्राप्त करते हुए धारा 302 के अंतरगा अभ्योग पंजिकरत करते हुए सबीन हमजद अभ्योगतों को पुलिस द्वारा अपने ग्राफ में लेकर उन से पूछ आज और अगरे में विदे कारवाई की जा रही है अभी तक की प्रारंबिक जांच में ये बात निकल कर आई है कि अमित अपनी फुफेरी बेहन गुडिया की ननद प्रियंका उम्र लगो 27 वर्ष के कहीं और शादी ताय हो जाने पर छुब्द था क्योंकि इसकी प्रियंका से पहले बात चला करती थी और वो प्रियंका से विवा करना चाता था इस बात को लेके ये ग्राम मेवरिया प्रियंका के घर पे पहुंचे थे और जहां पर किसी वाद विवाद के दौरा इसके पेट में ये चाकू लगा है पुलिस द्वारा आल सब्सक्राइब कर लिया गया है तथा सभी नामजद अभ्यक्तों के विरुद अगरे मुकारवाई प्रश्चनते हैं